आरक्षण गोते पर सुप्रीम कोट में आज हुई सुनवाई प्रदीश सरकार को लगाई फटकार 122 साल पुराने शियों मंदिर में तोड़ फोड़ इस्ताने निवासियों आगराह मुरादाबाद हाईवे जाम कर्प किया प्रदर्शन करनेल गैंज कोटवाली के एक गाउं में महिला के साथ सामोहिक दुशकर्म बहिला आयोग की दल अंदाजी पर दर्च हुआ केस जिलापकारी अधिकारी की निर्देश पर आवेश शराब की गई जब्त मौके पर धाई हजार लहन आपकारी वे भागने किया नस्र हम रोहा के नेशनल हाईवे 9 पर कार सेस्टन करने वाली युवक की बढ़ी मुश्किले वारल वीडियो के आधार पर पुलिस ने की गिरफतारी की निर्देश शारी की है नवशकार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ नदरी यादो वक्त हो चुका है उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों कारू करते हैं खबर की ओर खबर लक नव से है जहां नगर निकाय चुनाव में आरक्षड के मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट में आज सुनवाई की गई सुप्रीम कोट ने हाई कोट के दिये फैसले पर सुनवाई की और प्रदेश सरकार के निकाय चुनाव जल संपन करानी की माँ को खारिज किया सुप्रीम कोट ने सुनवाई के दौरान कहा कि जनवरी माँ में चुनाव संपन नहीं कराए जाएंगे निकाय चुनाओं में हो रही देरी पर प्रदेश सरकार को फटकार लगाई सुप्रीम कोट में कल भी निकाय चुनाओं पर सुनवाई जारी रहेगी और इस खबर प्यादिक जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ेंगी सुहानी सुहारी सुप्रीम कोर्ट ने इलहाबाद के हाई को रोक लगा दिया है निकाय चुनाओ को लेकर जो आयोग बनाया थे जो कि छे मंत का उसमें कारेकल था उसको अब 31 मार्स तक रिपोर्ट सौपनी होगी और इसके साथ ही अड्मिनिस्टर कोई भी बड़ा फैसला नहीं लेगा सुप्रीम कोट का साथ तौर पर कहना है और सुप्रीम कोट ने इभी कहा है कि जल चुनाओ दे और साथ इभी कहा है कि जो कमिशन ने छे मार का जो कारिकल रखा था उसको पूरे अबसी आरक्षर अपना पुरा रिपोर्ट कार एक्टीस मार्स तक सौपेगा और जो इलाब अधाय को कर पहना था कि विसी आरक्षर बिना अबसी के जो चुना होगा उसे नहीं होगा और सारे नोटिसिकेशन को संग्यान में लेती हुए चुनाव किया जाएगा तुमाब जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका सुहानी संबल के बहजोई कोतवाली में इससादाद बाड़ी मंदिर पर अराजक ततोर ये 122 साल पुराने शियों मंदिर भी तोड़ फोड़ कर प्रतिमा को छतिक रस कर दिया इस्तानी निवासियों ने घटना के विरोध में आगरा मुरादाबाद हाईवे को जाम कर विरोध प्रदशन किया और अराजक ततो की गिरफतारी की मांग की सुचना पर पहुंचे पुलिस ने विरोध प्रदशन कर लोगों से बाचित कर सकत कारिवाई का आशवासन दिया पुलिस अधिक्चक चकरिश मिस्र ने बताय कि मंदिर परिसर के पुजारियों की आपस मतबेद है सिवल कोट में सुनवाई की जा रहे हैं कोट के आदेश के बाद मुखदमा दर्जकर कानूनी कारिवाई अमल में लाई जाएगी जिसमें नंदी बाबा और सनीर महाराज का सीधा हाथ और दुर्गे माता के सीधा हाथ और बाएं हाथ काटे गए हैं कुछ व्यक्तियों के द्वारा मंदिर के बाहर लगी हुई पुरानी एक-दो मूर्ति को छतिग्रस्त कर दिया गया है पुलिस द्वारा मौके पर पहुँच कई जब छानमीन की गई तो मौके पर फुजारीों के दो पक्षों के द्वारा एक-दूसे के ऊपर आरूप लगाएगे उनीके द्वारा दी लिखित तहरीर के आधार पर नामजद पुजारीों के विरुद्ध फाई-यार पंजीक जा रही है मौके पर शान्ति रस्था, पुरी तरह से कायम है। तो आज ये मंदर की यहां तोल बॉल मचाई गई है, तो क्या कहेंगे इसके बारे में? सार 11 बजे मंदर पर डोल के मैं खुल गया हूँ, बागे बाद में तारा लग जा था मंदर पुलिस वाले हैं तैयार थे तैनाथ थे, फिर बागे बाद में सिबिलिंग में छेहनी बजाएंगें, उसके बाद में पर्श्वतिन जात मंदर के सामने चार मंदर हैं, गडेजी क अतरपदेश के अमरोहा जनपत के गज्रॉला थानर शेत्र में नेशनल हाईवे 9 परिसित होटेल के पास एक और वीडियो वाइरल हुआ है, जिसमें कुछ बिग्रे सहजादे, फॉर्चुनर महंगी गाडियों से स्टंट करते नजर आ रहे हैं, इस मामले का वीडियो सामन के आने के बाद पुलिस ने फिर से वीडियो के आधार पर आरोपियों की तलाश शुरू कर दी है, जिलाबकारी अधिकारी अनुराग मिश्रा के निर्देश पर आपकारी विवाग के टीम ने हसनपुर्ग कोद्वाली के गाउं अलीपुर्ग खादर में छापे मारी करके करीब 320 लीटर अवैद कच्ची शराब बरामत की और धाई हजाल लीटर लहन नस्ट कर दिया, आठ लोगों के खिलाफ मुकद्मा दर्ज कर वैधानी कारिवाई करने के निर्देश आरी हुए है, जिलाबकारी अधिकारी ने बताया कि अवैद रूप से कच्ची शराब के नर्माड की शिकायत पर आपकारी टीम इच्चापे मारी की और बड़ी मात्रा में अवैद शराब को नस्ट किया, जोरान आपकारी विवाग के निर्ख्षक गौतम कुमार सिंग समेथ अन्य पुलिस अधिकारी उपस्थित थे आपका डाला गया चापे के दावरान तीन सो वीस लीटर कच्ची शराब बरामद होई है अथा करीब धाई हजार खबर गोंडा से है जहां करनेल गंज कोत्वाली के एक गाउं में खेत में जारे महिला के साथ तीन लोगों ने इस सामोहिक दोशकर्म किया परत महिला ने करनेल गंज कोत्वाली में दोशकर्म के शिकायत की लेकिन पूलिस अधिकारीों ने दबंगों की रसू के चलते मुखदमा दर्च नहीं कराया महिला आयो के दखल अंदाजी पर 44 दिन बाद पुलिस अधिकारियों ने आरे उपियों के खिलाफ मुखनमार दर्चकर गिरफतारी के निड़े इशारी की हमारे हत्या करने की कोशिस की गई हमारे एक्सीडेंट पहलाद गंजवाले रोड पर बबबू शिंग अनूप सिंग सुमिश सिंग सोनु शिंग वैस इंदर सेंग सिंग और दीपक सिंग तरहता के लोग अमानु शिंग अब ही के लिए उतरपदेश की खबरों में बस अतना ही देश दुनिया की अब देख रहे हैं प्राइम टीवी साहस सरुका